जय हिंद दोस्तों, Anil sir ITI YouTube channel आपसे का बहुत बहुत स्वागत है। ITI का result वैसे भी कुछ दिन पहले आया था, बहुत सारे कैंडिडेट का result आया था, जिसमें कई सारे कैंडिडेट का result में अभी त्रुटियां थी और फाइनली आज भी result आया हुआ है, result अपडेट हुआ है, जिसके बारे में देखने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेते ताकि सारे अपडेट्स हम आपको देते रहें। फिलहाल आपको चैनल पर बहुत सारे अपडेट मिलेंगे, तो चैनल पर विजिट कीजिए और देख लीजिए आपके लिए कौन कौन सा जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट है नोटिस, तो उसको देख लीजिए। फिलहाल अभी हम result को लेकर बात करने वाले, तो result देखिएगा, result जारी हुआ है सेमेस्टर वाले कैंडिडेट का, जिन्होंने ओएमआर बेस्ड एग्जाम दिया था और Drawing Practical का और भी कई सारे एग्जाम दिए थे सेमेस्टर वाले, उनका result जारी कर दिया गया। देखिएगा तो यहाँ लिखा हुआ है result of CTS examination held through OMR based semester system 2014 to 17 has been declared। मतलब 2014-16, 2014-15, 2015-17, 2016-18, 2017-19, ये सभी का जो सेमेस्टर एग्जाम था, मतलब छह माह में एग्जाम होता था, उनका result जारी उनका result जारी कर दिया गया। आप एनसीवीटी ऑफिशियल वेबसाइट से डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे वेरिफिकेशन में जाइएगा, मार्कशीट वेरिफिकेशन में जाइएगा, यहाँ पे अपना रोल नंबर इंटर कीजिएगा। यहाँ पे रोल नंबर इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे एग्जाम सिस्टम चूज कीजिएगा सेमेस्टर, और यहाँ पे थर्ड सेमेस्टर इनका बैक था, सर्च करें तो इनका result देखिएगा, यहाँ पे result अपडेट हो गया है, इनका result पास हो गया। ठीक है, इस तरह से आप अपना result चेक कर सकते हैं। और सेमेस्टर वालों का result आया। अब हम बात करने वाले वैसे कैंडिडेट जिन्होंने जिनका अभी तक result नहीं आया 18-20 का। तो देखिए result अभी अंडर प्रोसेस में है, कई सारे कैंडिडेट का एक दो दिन, तीन दिन, चार दिन में सभी लगभग सभी का result जारी होने वाला है। अभी 17 के बाद ही 18, 19, 20 ये सब डेटों में आपका result सुधार होके आ जाएगा कुछ ही दिनों में। तो कहना संभव नहीं है कि कब आएगा, लेकिन एग्जैक्ट, लेकिन आपको अपना result रेगुलर चेकआउट करते रहिए, आपका result जैसे ही आएगा एनसीवीटी पोर्टल पे आ जाएगा। लेकिन फिलहाल अभी result प्रोसेस में बहुत सारे कैंडिडेट का भी, भी बैक का result दिखा है, पुराना वाला है, तो आपका result अभी अपडेट हो रहा है, कभी भी अपडेट हो सकता है। तो 18-20 का वैसे तो आप 17 के बाद ही होगा, क्योंकि 17-19 का हो गया, 18-20 का कुछ बैक बच्चों का अभी result अभी पुराना वाला दिखाई दे रहा है, तो भी result आपको सुधार हो जाएगा। और result सुधार होने के कई दिनों के बाद ही मार्कशीट आया। बहुत सारे कैंडिडेट पूछे थे मार्कशीट सर्टिफिकेट कब आएगा, तो देखिए result तो आ जा रहा है, लेकिन मार्कशीट सर्टिफिकेट में अभी टाइम लगेगा। मार्कशीट सर्टिफिकेट एनसीवीटी पोर्टल से डाउनलोड होगा, मैंने बता दिया किस तरह से डाउनलोड होगा इस वीडियो में, लेकिन फिलहाल अभी मार्कशीट सर्टिफिकेट डाउनलोड नहीं हो रहा है। डाउनलोड दिखा रहा होगा कि आपका 24 घंटे में होगा, 24 घंटे में होगा, लेकिन 48 घंटे, 62 घंटे, बहुत कई दिन लग जाए, 4-5 दिन हो गए, लेकिन तब पर भी आपके result और मार्कशीट सर्टिफिकेट नहीं आ रहा है। ठीक है, result तो आ जा रहा है लेकिन सर्टिफिकेट अभी तक डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो वो भी आपको टाइम लगने वाला है। कब तक होगा ये अगले महीने में ही संभव हो सकता है कि आपका मार्कशीट आ जाए, मार्कशीट आएगा, सर्टिफिकेट आएगा। ठीक है, वैसे आप अपना नीचे रोल नंबर कमेंट कर सकते हैं, हम कोशिश करेंगे अगर सर्टिफिकेट आता है तो आपको ईमेल पर हम प्रोवाइड करवा देंगे उसकी जानकारी। ठीक है, नीचे ईमेल आईडी और अपना रोल नंबर इंटर कर दीजिएगा कि आपका सर्टिफिकेट और आपका मार्कशीट चाहिए, तो आप नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, और हो सके तो हम आपको मेल के माध्यम से आपको प्रोवाइड करवा दें। ठीक है, तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और जिनका result आता है तो एनसीवीटी पोर्टल पे आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां जाके विजिट कर लीजिए।
और अभी सत्रह उन्नीस का रिजल्ट डिक्लेयर हो गया, सत्रह उन्नीस, सोलह अठारह, पंद्रह सत्रह, चौदह सोलह का, तो अपना डाउनलोड कर सकते हैं। एनुअल वाला का जो जिनका रिजल्ट अभी तक जी पुराना दिखाई दे रहा है या माइनस वन जीरो दिखा रहा है, तो कुछ दिन में मैं शायद आपका अपडेट हो जाए, ठीक है। कंफर्म नहीं है क्योंकि ये अब अगर लड़का कैंडिडेट फेल होता है या सर्वर एरर की वजह से उनका एग्जाम भी देने के बाद भी उनका रोल नंबर नहीं चढ़ता है तो उनका रिजल्ट अपडेट नहीं होगा। उसके लिए आईटीआई में आपको बात करना पड़ेगा या आईटीआई में जाके आपको बात करके आपका रिजल्ट सुधरवाना पड़ेगा, क्योंकि कई सारे ऐसे कैंडिडेट होंगे जिनका रिजल्ट जो है जो अपडेट नहीं हुआ होगा, और एग्जाम देने के बावजूद भी उनका रिजल्ट जो है जीरो नंबर दिखाई दे रहा होगा क्योंकि सर्वर एरर के वजह से। लेकिन आप कुछ दिन का वेट करें तो शायद ये आपके जैसे सत्रह उन्नीस का रिजल्ट आया उस तरह से आपका अठारह बीस का भी कुछ दिन के बाद रिजल्ट आ जाएगा। वैसे ये तो कंफर्म है जिनका भी पुराना वाला दिखाई दे रहा है उनका रिजल्ट अपडेट होगा, ठीक है। और जैसे अपडेट होता है उसका अपडेट आपको चैनल के माध्यम से बताते रहेंगे। और आपका रिजल्ट अपडेट हो जाता है तो हमारा ईमेल आईडी है Anil sir I T I at the rate Gmail dot com, तो इस पर कॉन्टैक्ट कर लीजिए, वहाँ से आपको भी हम अपडेट करते रहेंगे, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में अगली के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।